मैं मैं।
क्या हो गया?
चल रही हूँ चल रही हूँ। <laughs> एक्साइटेड है मेरा बच्चा।
कहाँ जा रहे हो? रेडी होके।
बाद में बताएँगे लेकिन मेरा बेटा बहुत एक्साइटेड है। इसके लिए हम पहले भी गए थे पर काम नहीं हुआ और अब हम दोबारा बहुत दूर जा रहे हैं। आपको देखना है? बहुत एक्साइटमेंट होने वाली ठीक है? चलिए।
बस फिर क्या था, हम तीनों चल पड़े हैं अपनी मंजिल की ओर। मेरा बेटा बहुत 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 सुपर एक्साइटेड <laughs> हो रहा है क्योंकि डेढ़ दो साल से वो मुझे बहुत रिक्वेस्ट कर रहा है किसी चीज़ के लिए और फाइनली आज मैंने उसे हाँ कर ही दिया, तो बहुत खुश हो रहा है। पहुंच गए हैं हम लोग लाजपत नगर मार्केट और बस वेट कर रहे हैं कि हस्बैंड पार्किंग कर ले गाड़ी की और फिर हम जा रहे हैं उसका कैमरा ख़रीदने के लिए। आपने देखा था हम लोग एक दिन पहले गए थे तब स्टॉक में नहीं था। उन्होंने हमें कहा था एक हफ़्ते का टाइम दीजिए, हम मंगवा के दे देंगे, लेकिन इतना सरप्राइजिंग था कि दो ही दिन के अंदर फ़ोन आ गया कि मैम कैमरा आ गया है, आप लोग आके ले जाइए। इतना लाजपत मैं अपनी पूरी लाइफ में नहीं गई हूँ जितना मैं इस एक हफ़्ते में चली गई, कम से कम तीन से चार बार लगातार। और बहुत सारा काम हो रहा है, घर बन रहा है तो बहुत कुछ ख़रीदना है, कभी कपड़े लेने हैं पूजा के लिए, कभी कुछ करना है। बस माँ बेटे पहुंच गए और सोचा कि चलो कैमरा देखें। बहुत एक्साइट था मेरा बेटा। आप लोग को भी तो पता ही होगा ना कि जब बच्चे को उसकी मर्ज़ी से, उसकी पसंद से कोई चीज़ दिलाते तो कितने खुश हो जाते हैं। उसने दो साल तक मेरा वेट किया। मैं मना करती रही कि नहीं, इतनी एक्सपेंसिव चीज़ मैं आपको नहीं दिलाऊंगी, पहले आप करो, सीखो, कोशिश करो, कुछ करके दिखाओ तो मैं आपको दिलाऊंगी। बहुत एक्सपेंसिव होता है कैमरा, ऐसे नहीं। और आपको पता है मेरे शादी में जो कैमरा था सोलह साल पुराना, जो मेरी मम्मी ने गिफ्ट किया था, वो उसी से काम चला रहा था, जिस जबकि वो कैमरा भी सही नहीं था, खुद ही रिपेयर कर कर के उससे यूज़ कर रहा था। और बहुत सारे अवार्ड्स जीते उसने इन दो साल में, बहुत जगह जगह से अवार्ड जीते, स्कूल वालों ने भी बहुत उसकी प्रशंसा की। तो अब टाइम आ चुका था कि मैं भी उसे उसका पसंदीदा कैमरा दिला ही दूँ। बहाना था कि भाई तू टेंथ पास कर लेगा दे ही दूँगी, तो फिर फाइनली अब तो देना ही पड़ा और हमें बहुत अच्छे रेट्स पे मिल गए थे। सो लाजपत में थी ये स्टोर, अवित करके नाम है इनका, अवित डिजिटल नाम था, मुझे अब याद आ गया है। बहुत अच्छे थे वहाँ जो भैया थे, इतने प्यार से उन्होंने सारी चीज़ें समझाई थी तरन को। और मुझे सच्ची बोलूँ, हमें तो कोई आइडिया नहीं है कैमरे के बारे में, क्योंकि ना मैं और मेरे हस्बैंड इस चीज़ को लेके हमने कभी यूज़ किया है ना आता है। तो हमने उनको बोला कि आप है ना प्लीज़ हमें अच्छे से गाइड करो, क्योंकि बेटे ने अपने आप से ही सारा रिसर्च करा है। तो हालांकि मेरे बेटे ने टचवुड, मैं बात ऐसा मत समझिएगा मैं तारीफ़ कर रही हूँ, लेकिन as a really proud mother उसने बहुत अच्छे से रिसर्च करता है वो कोई भी चीज़ लेने के पहले। तो उन्होंने भी कहा कि नहीं मैम, बहुत अच्छे से इसने सिलेक्शन किया है, ये सही कैमरा है। और उन्होंने हमें एक बहुत अच्छी बात बताई कि हर महीने उनके स्टूडियो पे, यानी इस शोरूम पे बड़े बड़े फ़ोटोग्राफ़र्स की वो लोग क्लास होती है, जहाँ पे हम फ्री अटेंड कर सकते हैं क्लास और उनसे हमारे जो भी डाउट्स है क्लियर करवा सकते हैं और बहुत सी चीज़ें सीख भी सकते हैं। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि हम लोग सही जगह पे पहुँच गए, जो हमें गाइड तो कर रहे हैं, पर आगे भी बहुत कुछ सीखने के लिए मौका मिलेगा यहाँ पे उसको। और हाँ, घर बन रहा है तो और भी बहुत सी चीज़ें लेनी थी, तो हम यही उनसे डिस्कस कर रहे थे। तो हमें इतना टीवी भी लेना है, ये भी लेना है, आप हमें अच्छा सा डिस्काउंट दे दो तो हम आपसे ले लेंगे। जैसे हर कस्टमर, हम हर दुकान में जाके यही बोलते हैं ना, और भी चीज़ें लेनी है, डिस्काउंट दोगे तो आएंगे। बस फिर वहाँ से हम लोग निकल चले। इतना खुश था मेरा बच्चा, मैं आपको क्या बताऊँ। हम लोग गए थे गुरुजी के मंदिर, गुरुजी की ब्लेसिंग लेने, और फिर वहाँ से हम चले गए थे हमारे देवर के घर गुड़गांव। करीब 11 बजे हम लोग पहुँचे थे। फिर खूब सारी बातें कर रहे थे। आधी रात को हम सब ने मंगवाया पिज़्ज़ा। यहाँ पे यही होता है जब हम सारे इकट्ठे होते हैं, या तो हम रात के 2-3 बजे पराठे खाने सारे चले जाते हैं घूमने फिरने के लिए। आज हम गए नहीं, आज हमने सोचा घर पे ही ऑर्डर कर लेते हैं। मैंने नूडल्स मंगवाया था और बाकी सब लोगों ने पिज़्ज़ा मंगाया था। तो खूब मस्ती की, तरन ने वहाँ सबके फ़ोटोज़ लिए खूब, मतलब रात देर रात तक। यही होता है जब मेरी नंदें आती हैं, ये देखिए। तो आपके घर में भी ऐसा होता है क्या? बाय दोस्तों।